जी आ दोस्तों जैसे हमारे देश में नया माईना और नया दिन की सुरुवात होती है वैसे हमारे देश में बहुत सारे चीज़ बदल जाते हैं तो ठीक दोस्तों आने वाले एक नॉमबर 2021 से हमारे भारत के सरकार हमारे देश में ये चार चीज़े हमेशा के लिए बंद करने आपके रोजमर्ना की जिंदिगी से जुड़ी ही है अगर दोस्तों आप इसके बारे में नहीं जानेंगे तो आगे चल करके आपको ज्यादा परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है तो चलिए आए देख लेते हैं कि हमारे भारत देश में एक नॉमबर 2020 से कौन कौन सी ची आपकारी अपलोड करेंगे तो उसकी नोट्फिकेशन आपको समय समय से और आसानी से मिल जाये करेंगी दोस्तों सबसे पहले बड़ा जटका लगने जा रहा है वाटसप चलाने मालों के लिए जिया दोस्तों दरसल एक नॉमबर 2020 से हमारे पापुलर मैसेजिंग वाटसप अपने सभी कश्टमरों से यह अपील किया है कि अगर आप पुराने स्मार्टफोन में अगर आप वाटसप का यूज करते हैं तो आप पुराने स्मार्टफोन में वाटसप का यूज करना बंद कर दीजिए क्योंकि आने वाले एक नॉमबर 2020 से अगर आप पुराना वाला स चलाते हैं जैसे कि अगर आप Samsung J2 चलाते हैं Samsung J7 चलाते हैं ये समार्टफोन अगर आप यूज करते हैं तो आने वाले एक नमबर 2021 से इन सभी पुराने वाले समार्टफोन में एक नमबर 2021 से WhatsApp चलना बंद हो जाएगा और इसी के साथ दूसरा जो हमारा नया नियम जारी हुआ यानि कि हमारे भारत देष में एक नमबर 2021 से दूसरी जो चीज बंद होने वाली हैं दोस्तो बता दे कि अगर आपका किसी भी सरकारी बड़े बैंक में खाता है तो एक नमबर 2021 से हमारे भारत के सरकार ने बैंकों के time table के साथ-साथ अगर आप बैंक से पैसे निकालते हैं यार जमा करते हैं तो उसके नियम में बदला हो चुका है और आपसे दोस्तों हमारे सभी बैंक 9 बैस लेकर के 2 बज़े तक खुले जाएंगे क्योंकि हमारे देश में अब ठंडी का माहल सुरू हो चुका है और जब तक हमारे भारत देश में ठंडी का माहल बना रहेगा तब तक आपके सभी बैंक सुबा 9 बैस लेकर के दोपर 2 बज़े तक खुली रहेंगे तो ये हमारे भारत के सरकार ने हमारे बैंकों के टाइम टेबल को लेकर के नियम बना दिया है और इसके अलावा दोस्तों गर आप ती नजार रुपे से जादा अपने बैंक में बैलेंस को मेंटेन्स नहीं करते हैं तो आने वाले एक नवमबर 2021 से आपके एकाउंट से पैसे कटेंगे तो ऐसा आप विल्कुल भी ना करें अगर दोस्तों आपके एकाउंट में तीनजार रुपे से कम बैलेंस है तो उसे आप तीनजार से ज़्यादा बैलेंस कर दीजिये वरना आ आज सी बात है दोस्तों कि आज कल के जमान में हरे गर में रसोई गैस सिलिंडर तो होता ही है तो इसलिए हमारे वारत के सरकार आने वाले एक नमबर 2020 से सभी रसोई गैस सिलिंडर वालों के लिए बहुत ही बड़ा ऐलान कर दिया है गैस की सबसिदी को ले करके अगर दोस्तो तो आप साल में 10 लाग रुपे से ज़्यादा कमाते हैं तो आपके बैंक हाते में गैस की सबसीडी का पैसा ट्रांसफर नहीं किया जाएगा लेकिन अगर आप एक गरीब फैमिली से बिलॉंग करते हैं यानि कि अगर आपकी सलाना इंकम 10 लाग रुपे से कम है तो आपको हर म माने में हर एक बैक्ति के पास अधारकार्ड तो होता है तो अगर दोस्तों आपका अधारकार्ड अभी तक पैन कार्डस लिंक नहीं है तो आप जल्दिस जल्दी अपने पैन और अधार को वापस में लिंक करवा लीजिए ओभी 31 अक्टूबर 2021 के पहले पहले अगर दोस् पुछ हमारे भारत के सरकार हमारे देश में एक नमबर 2020 से बहुत ही खतरनाक नया नियम जारी करने वाली है अगर दोस्तों आप इस सभी नियमों के खिलाब जाएंगे तो आने वाले एक नमबर 2020 के बाद आपको भारत में राना बहुत ही जादा मुस्किल हो जाएगा इसी ख़बर के साथ आज का यह वीडियो यहीं पर फ्रिस करते हैं मिलते हैं एक और नहीं जानकारी में एक और नहीं अपडेट के साथ तब तक लिए जै हिंदू बंदि मात्रम